नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel important MCQ by Sandeep में। दोस्तों, अगर आप वॉलपेपर को देखकर वीडियो को देख रहे हैं तो निश्चित तौर पर आप अपने भविष्य के प्रति बहुत ही ज़्यादा सजग हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए है और ये वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा मोटिवेट, दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है। तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको आगे की रणनीति बताएंगे। दोस्तों ये छोटा सा वीडियो है, लास्ट तक जरूर देखें। दोस्तों यहाँ पर अब सबसे बड़ी समस्या ये है कि UPTET कंप्लीट हो चुका है और सभी छात्रों के सामने सबसे बड़ी समस्या है कि अब क्या करें। हमें पता नहीं है कि अगली वैकेंसी कब आएगी। अब इस दौरान हम खाली बैठें या पढ़ाई करें। डीएलएड और बीएलएड और बीएड अध्ययनरत विद्यार्थी जितने भी हैं वो तो अपने कोर्स को कंप्लीट करें। सबसे पहले तो उनका काम है कि उनका जो डीएलएड का कोर्स है और बीएड का कोर्स है वो अपना कोर्स कंप्लीट करें, उस पे सबसे ज़्यादा फोकस करें। और बात करते हैं कि जिनका डीएलएड और बीएड जितने भी प्रशिक्षण कोर्स हैं वो अगर उन्होंने पूरे कर लिए हैं तो उन्हें क्या करना है। देखिए, उनका सुझाव है ये कि वो अगले अवसर का इंतजार ना करें कि टेट खत्म हो गया, अब सीटेट का नोटिफिकेशन कब आएगा, शिक्षक भर्ती का नोटिफिकेशन कब आएगा, सुपर टेट का नोटिफिकेशन कब आएगा, तब जाकर हम पढ़ाई शुरू करें। ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको एक अच्छा सा टाइम टेबल बनाना है। रोज कम से कम तीन घंटे आपको देने ही देने हैं। अगले तीन माह निर्धारित कीजिए। ये मान के चलिए कि आपकी जो वैकेंसी है, आपकी जो शिक्षक भर्ती है, आपका जो अगला टेट का एग्जाम है वो आगे तीन माह में आने वाला है। ये मान लीजिए कि आपका नोटिफिकेशन आ चुका है और अगले तीन माह में ही इसका पेपर होना है। इस हिसाब से आप तैयारी कीजिए और मिनिमम प्रत्येक दिन तीन घंटे जरूर से जरूर दीजिए और प्रत्येक टॉपिक का नोट्स आप बनाते जाइए। अगला जो है आप देख सकते हैं जैसे कि कईयों की लिस्ट जारी हो चुकी है, ये सही है या गलत है ये मुझे नहीं मालूम, लेकिन यहाँ पर यह दिखाया जा रहा है कि सीटेट का जो अगला एग्जाम है फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई 2020 में होना है। कंफर्म नहीं है ये सही है या गलत, लेकिन आपको इससे कोई मतलब नहीं ये सही है या गलत, आपको तो अपनी तैयारी करनी है। अगर आप सीटेट का एग्जाम देना चाह रहे हैं, आप टेट में पास नहीं हो पाए हैं किसी कारणवश, तो अगले सीटेट का इंतजार कर रहे हैं और आप अभी से इस सीटेट की तैयारी चालू कर लीजिए। और ये है जूनियर भर्ती, ये एडेड स्कूल में भर्ती होनी है, इसकी भी आप तैयारी शुरू कर दीजिए। अब हमें ये नहीं पता है कि इसकी वैकेंसी कब आएगी, इसकी नोटिफिकेशन कब आएगा, लेकिन हमें ये मान के चलना है कि अगले तीन माह में इसका पेपर होना है। इसी हिसाब से हमें जम के तैयारी करनी है ताकि उस समय हमें बार-बार पढ़ना ना पड़े।
कॉमन टॉपिक्स जैसे मनोविज्ञान, भूगोल, सामान्य ज्ञान, पर्यावरण अध्ययन को लगातार पढ़ते रहें, चाहे वो आपकी प्राइमरी शिक्षक की भर्ती हो, चाहे जूनियर शिक्षक की भर्ती हो, ऐसे विषयों को आप लगातार पढ़ते रहें, क्योंकि यही ऐसे विषय हैं जो सब में आते रहते हैं। आप शिक्षक भर्ती का कोई भी एग्जाम दें, प्राइमरी हो या जूनियर, टेट हो या सुपर टेट, सी टेट हो, ये सब कुछ सब में आते रहते हैं। इसलिए इन कॉमन टॉपिक्स को लगातार पढ़ते रहें, इनको मिस ना करें। इस शांत काल में आप अधिक मेहनत करें तो परीक्षा के समय कम मेहनत करनी पड़ेगी। देखिए, अभी आपको पता नहीं है कि कब परीक्षा होनी है, ठीक है, तो इस समय शांत काल है, मतलब इस समय हमें नहीं पता है, इस समय एकदम शांति का माहौल है, कोई परीक्षा नहीं है। तो इस शांत काल में आप ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत कर लें। इस समय कोई भगदड़ नहीं मची हुई है, इसलिए अभी आप ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत कर लें, ताकि जब भी टेट का, सुपर टेट का, शिक्षक भर्ती का नोटिफिकेशन आएगा, भर्ती निकलेगी, तो उस समय आपको कम मेहनत करनी पड़ेगी। ये नहीं होगा कि अभी मेरा ये कंप्लीट नहीं, अभी मेरा वो कंप्लीट नहीं। इसीलिए इस शांत काल में आप ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत कर लें, ताकि आगे आपको कम से कम मेहनत करनी पड़ेगी। दोस्तों, सरकार कब भर्ती निकालेगी, सरकार अपना वायदा पूरा करेगी नहीं या करेगी जो उसने पहले किया है कि भर्ती निकालूंगा, टेट कब होगा, सुपर टेट कब होगा, इन सब बातों पर ध्यान मत दीजिए। मैंने देखा है फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, ट्विटर, इन सब पे इसी पर चर्चा होती रहती है कि डीएलएड का रिजल्ट कब आएगा, शिक्षक भर्ती का रिजल्ट कब आएगा, शिक्षक भर्ती कब आएगी। इन सब बातों पर अधिकतर विद्यार्थी अपना समय बर्बाद कर रहे हैं। दोस्तों, हजारों की संख्या में ऐसे भी विद्यार्थी हैं जिन्होंने अपनी पढ़ाई शुरू कर दी है। यूपी टेट 8 जनवरी को खत्म हुआ और वो 9 जनवरी, 10 जनवरी से अपनी आगे की रणनीति के हिसाब से तैयारी शुरू कर चुके हैं। इसीलिए दोस्तों, आपको भी इस बारे में रुकना नहीं है, पढ़ाई जारी रखनी है। देखिए, इन सब बातों का प्रशासन, मुख्यमंत्री, इन सबको खुद नहीं पता होता है कि हमें कौन सी भर्ती कब निकालनी है। इन्हें ये नहीं पता अभी कि मैं पहले प्राथमिक शिक्षक भर्ती निकालूंगा कि पहले मैं जूनियर भर्ती निकालूंगा कि पहले मैं टेट करा दूं, एक टेट करा चुका हूं, अब शिक्षक भर्ती निकाल दूं या फिर से टेट करा दूं। इन्हें खुद नहीं पता होता है कि ये कब आना है। तो इससे हमें क्या लेना देना, हमें तो अपनी भर्ती की तैयारी करनी है, हमें अपने टेट की तैयारी करनी है, जो भी हमारा लक्ष्य है उस लक्ष्य की हमें तैयारी करनी है। इस शांति काल का पूर्ण उपयोग करें। दोस्तों, अभी कोई वैकेंसी नहीं है, अभी कोई टेट का आयोजन नहीं होने वाला, इसीलिए ये शांति काल का माहौल चल रहा है। इस शांति काल के माहौल में हमें अपने आप को बहुत ही ज़्यादा तैयार करना है। ये मान के चलिए कि 3 माह में ही शिक्षक भर्ती आनी है या टेट होना है, उसी के हिसाब से खुद को तैयार कीजिए। प्रत्येक दिन 3 घंटे समय दीजिए अपनी पढ़ाई को।
शेर और हिरन का किस्सा आपको मालूम होगा कि जो हिरन होता है वो सवेरे उठता है और सोचता है कि अगर आज मैं बहुत तेज नहीं भागा तो शेर मुझे खा जाएगा। और शेर यही सुबह उठकर सोचता है कि अगर आज मैं पूरे जोर से, पूरे मन से नहीं भागा तो हिरन मेरे हाथ से निकल जाएगा और आज मैं भूखा रह जाऊंगा। तो दोनों, आप चाहे शेर हो चाहे हिरन हो, आपको भागना ही पड़ेगा। आपकी तैयारी कमजोर है या आपकी तैयारी बहुत ज्यादा है, आपको अपने हिसाब से भागना पड़ेगा, अपनी तैयारी को मजबूत करनी पड़ेगी। परीक्षा कोई भी हो, मेहनत, महीनों की मेहनत ही सफलता दिलाती है, ये याद रखिए। अगर आपकी कोई परीक्षा आ जाए और आप सोचे कि मैं 10 दिन में तैयारी कर लूँगा, 20 दिन में तैयारी कर लूँगा, तो ऐसा कतई संभव नहीं है। पिछली महीनों की तैयारी ही आपकी आने वाली परीक्षा में काम आती है। इसीलिए ये मत सोचिए कि जब नोटिफिकेशन आएगा, जब भर्ती का विज्ञापन आएगा, तब जाके मैं तैयारी शुरू करूंगा। ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। और दोस्तों, मैंने एक पोल भी डाला हुआ है मेरे चैनल के कम्युनिटी टैब में, आपको वो पोल मिल जाएगा। मैंने वहां पर पूछा है कि आप किस परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं, तो वहां पर जाके आप पोल जरूर कीजिए। और दोस्तों, बहाने बनाना बंद कीजिए। सबसे बड़ी बात तो ये है कि अभी ये दिक्कत है मुझे, अभी वो दिक्कत है मुझे, चलिए 10 दिन बाद पढ़ाई शुरू करूंगा, चलो एक महीना बाद शुरू करूंगा, जब भर्ती का विज्ञापन आएगा तब पढ़ाई शुरू करूंगा। बहाने बनाना बिल्कुल भी आप बंद कर दीजिए, ठीक है। समय बर्बाद मत कीजिए, खाली मत बैठिए। आपके जैसे दोस्त हैं, आपके जैसे जो साथी हैं, वो सब पढ़ाई चालू कर चुके हैं। ऐसा ना हो कि आप ही पीछे रह जाएं। सबसे बड़ी बात यह है कि जिम्मेदारी लेने की आदत डालिए, जिम्मेदारी लेने की आदत डालिए। इसका मतलब यह है कि अगर आप किसी परीक्षा में फेल हो रहे हैं तो उसकी जिम्मेदारी किसी और पर मत डालिए कि इसकी वजह से मैं फेल हो गया, या मैं शादी में चला गया था इस वजह से मैं फेल हो गया, मेरी तबीयत खराब हो गई थी इसलिए मैं फेल हो गया, घर में बहुत ज़्यादा काम है इसलिए मैं फेल हो गया। ऐसी बातें बिल्कुल भी मत कीजिए। अगर आप असफल हो रहे हैं तो उसकी जिम्मेदारी लीजिए और कहां पर आपसे चूक हुई वो आप उसको सही कीजिए। ओके दोस्तों, तो ये थी कुछ बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण सुझाव। उम्मीद करता हूं ये आपको अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा हो ये वीडियो तो इसको लाइक ज़रूर करें और अपने मित्रों और रिश्तेदारों के साथ इस वीडियो को शेयर करें ताकि और लोग भी जागरूक हो सकें। दोस्तों, चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और घंटे का निशान जरूर दबाएं। मिलते हैं अगले पावरफुल वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।